नमस्कार मैं हूं धरमेंद आप देख रहे हैं ओलाइन उजिंडिया चुनाव आयोग ने तारीकों का एलान कर दिया है उत्तर परदेश में साथ चंड में चुनाव होंगे लेकिन जैसे ही चुनाव आयोग की तारीकों का एलान हुआ उसके बाद में सबसे पहला ओपीनियन पहला आया है और उस ओपीनियन में भारतिय जनता पार्टी बिल्कुल बाहर हो गई है भारतिय जनता पार्टी का पूरी तरह से सुप्रा साफ हो रहा है आप यकीन नहीं करेंगे कैसे बीजेपी जो है वो 20% पर आकर के सिमट गई है बीजेपी जो कह रही है कि हम सैड़े 300 जीतेंगे अमिच्छा के रहे हैं अब सदे 300 जीतेंगे लेकिन कैसे बीजेपी पूरी तरह से फुसी बं की तरह से फुसी बं आपने देखा है ना दिखने में इतना लाजवाब दिखने में इतना बड़ा सुंदर सब कुछ बात और मार्केटिंग में उसका लोगो लगा बड़ा मुर्गा छाप वाला लेकिन जब उसको जलाया तो पता चला यह तो फुसी बं निकला अब देखिए यूपी तक यूपी तक ने यह सर्वे किया है और इसमें उन्होंने सवाल पूछा यूपी तक जो है वो आज तक का ही चैनल है यूट्यूब चैनल है और उस प पार्टी को आखरे फेस की वोटिगोगी और 10 मार्च को रजल्ट आपको क्या लगता है कौनसी पार्टी जीतेगी यह चुनाओर यह यह उन्होंने सवाल उट्था है कि कौनसी पार्टी इस बार यह चुनाओं जीतने वाली है भजपा सपा बसपा और chefs इन्हों ने सवाल अब इसके नतीजे क्या आए है ये नतीजे आप देखिए भाजपा को केवल और केवल जो है वो 22% लोग 22% लोग कहरें कि भाजपा जीते उसके बाद में समाजवादी पार्टी को 61% दी लोग 61% दी लोग कहरें कि अखिलेस याता हूँ इस बार मुख्यमंत्री बनना चाहिए बसपा 9% है कॉंग्रेस 8% है तो आप देखिए किस तरह से भाजपा के लिए एक बड़ा जटका यहाँ पर लग रहा है और ये 22% का मतलब यह है कि बीजेपी को इस बार 70 से 80 सीटे जो है 100 से बेहत नीचे आ गई है पहले सो सीट की बात हो रही थी लेकिन अब सो सीट तो दूर की बात रह गई है बीजेपी 70 80 60 के बीच में जो है वो बीजेपी रहती भी दिखाई दे रही है अब देखिए एक और आपको दिखाते हैं ओपीनियन पोल यह न्यूस 24 का ओपीनियन पो आपर 22% है बस पाच 4% है और कोई नहीं में जो है वह 4% है और यहाँ पर 15 56 लोगों ने जो है वोट किया है कितने बड़ा सैंपल है यह 556 हजार लोग जो है वोट कर रहे हैं और यहाँ पर 20% 62% लोग करें है कि अखिलेज यादव इस बार मुख्य मंत्री बनेंगे अखिलेज यादव आ रहे हैं बाबा की विदाई हो रही है लेकिन देखे कैसे नेताओं के अंदर भी जंग चल रही है एक तरफ जो है ओपीनेन पोल है दूसरी तरफ जो है नेताओं में भी जंग चल चुनाओं की जो गर्मी है वो लगातार बढ़ती चली जाएगी अखिलेज यादव ने अभी अभी ट्वीट किया है साथ बज़ करके 69 मिनट पर अखिलेज ने लिखा जूट का परदा फास होगा अब यूपी में बदला होगा बाइस में बाइस साइकल और दिखा रहे है कैसे योगे दितनात का पोश्टर फाड़ करके जो है वो लेकर जाय जा रहा है आप ये देखिए रनवीजे सिंग ने लिखा है दस मार्च भाजपा डिस्चार्ज भाजपा डिस्चार्ज हो जाएगी बैटरी खतम हो जाएगी भाजपा की यहाँ पर यहनों ने का है रज वोट बीजेपी बीजेपी को वोट नहीं करें बीजेपी का वोइकोट जो है वो यहाँ पर क्या जा रहा है तो बीजेपी के पास में आखिरकार मुद्दा क्या रहेगा बीजेपी किन मुद्दों को लेकर कि अब चुनाव में जाएगी क्योंकि माहोल जो है वो बीजेप मुश्किल यहां पर दिखाई दे रही है बीजेपी के लिए बड़ा जो है यहां पर जटका दिखाई दे रहा है उत्तरपरदेश बीजेपी ने ट्वीट क्या है यूपी में फिर खिलेगा कमल राजनिती की करो तैयारी दस मार्च को फिर आ रहे है भगवाधारी यहां पर ioni tweet किया यानि party का नाम नहीं है ब्यजय पिवही जो है वह चुनाओ धरम के नां पर भगवा के नाम पर चुनाओ को लड़ना चारिए कि भगवा धारी आहरे हैं हम है तो भगवा की रक्षा करेंगे, हिन्वों की रक्षा करेंगे, यह सारे वही जो है मुद्दे, जो रोजाना बीजेपी अपने उसके जो एजेंडे में दिखाई देते हैं, वही मुद्दे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, समाजवादी पार्टी की तरफ से ट्वीट क्या आ रहे हैं, यह समाजवादी पार्टी ने ट्वीट क्या है, इन्होंने कम से कम जो है अपना एक एजेंडा रखा है कि हां अखलेस यादो आ रहे हैं, यह भगवाधारी आ रहे हैं, इससे बीजेपी क्या दिखाना चाहरी है, बीजेपी क्यों नहीं कह रही है कि योगे दि किस तरह से उत्तरप्रदेश के चुनाव का यह आगाज हुआ है और यह आगाज अब धीरे-धीरे किस तरह से बढ़ेगा, किसके पक्स में माहूल बनेगा, किसके पक्स से माहूल उखडेगा, यह कई सारे सवाल है, लेकिन एक बात बिल्कुल तैह है, कि चुनाव इस बार दिल्चस होने वाला है, चुनाव अभी तक जो है, कि महंगाई आप बताएगे, महंगाई से हम लोग खत्रे में आ गए है, यह देखिए, आपको ख़बर दिखाते हैं, यह अमरुजला की ख़बर है, अमरुजला की ख़बर आप देखिए, पी-म मोदी की सुरक्षा में एक दिन में खर्च होते हैं, 1,62,000,000 रुपय है, 10 फीज़दी बड़ा बज़ट, और यह 13 फरवरी 2020 की ख़बर है, 13 फरवरी 2020 को मोदी के बारे में एक ख़बर आती है, 1,62,000 रुपया एक दिन में खर्च हो रहा है, उसके बाउजिद मोदी जो हैं उनको उच्छाला जा रहा है कौन सा मुद्दा चल जाता है जो मुद्दा चल जाएगा उसी को रखेंगे आपको याद होगा 2019 के लोग सबाद चुनाओ में राहूल गांदी ने कॉंग्रेस पार्टी ने मुद्दा बनाया चोकिदार चोर है और उसके बाद में क्या क 24 का जो उपीनियन पूल है लाखो लाख लोग वोट कर रहे हैं और लाखो लाख लोग वोट करके बता रहे हैं कि समाजवादी पार्टी इस बार 60% से उपर है यानि समाजवादी पार्टी का एक तरफा जो है चुनाओ दिखाई दे रहा है कम से कम अगर इन उपीनियन पर सवाल यही है और इस सवाल का उत्तर जो है वो लोगों के दिलों में आपके दिलों में है आप बताएए नीचे कमेंट बॉक्स के जरिए इस बार किसकी सरकार नीचे कमेंट बॉक्स पर अपनी राज जुरूर दे और इसी तरह एक तमाम ख़वरों के लिए ओलाइन अप्लोड करें उसकी नोटिफियेशन आपको तुरंत में सकें धन्यवाद चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर्द